वरिष्ट पुलिस अधिक्षक राम गोपाल गर के निर्देश पर भारी वहांचालकों को बाय चलने जागरुक करने फालो ट्रैफिक लेंज जागरुकता अभियान की शुरुवात यातायाद पुलिस ने की है प्रथम चरन में लेंज डिसिप्लेंज की लिए जागरुक किया गया हाईवे में गलत लेंज से ओवर टेक करने की वज़ा से होने वाली सड़क दुरगटनाओं को रोकने यातायाद पुलिस ने फालो ट्रैफिक लेंज जागरुकता अभियान की शुरुवात की है बाफना टोल प्लाजा एवं कुमारी टोल प्लाजा में भारी वहन चालकों को पंप्लेट वित्रण कर एवं ओडियो जिंगल के माध्यम से जागरुक किया जा रहा है प्रथम चरण में समझाईज देने के उपरांद जो वहन चालक लेंड डिसिप्लीन का पालन नहीं करेंगे उस पर कारवाई की जाएगी वरिष्ट पुलीस अधिक्षक राम गोपाल गर्ग के द्वारा नैशनल हाईवे त्रेपन में भारी वहन चालकों को बायन लेन का प्रयोक करने दिये गए निर्देश के परिपालन में यातायत पुलीस द्वारा बाफना टोल एवं कुमारी टोल प्लाजा में दोनों मार् पुलीस अपील कर रहे हैं कि फोर्ड लेन में चलते समय बायन लेन का उप्योग करें असरल सुगम सुवेस्थित यातायात वहस्ता बनाने में दुर्ग पुलिस का सहोग करें तो सभी वहां चालकों से अपील है कि आप लोग यहां से जब निकलते हैं राइपूर की और ज चले ताकि जो दाइने लेन हैं उसमें जो छोटी कार है स्पीड वाली गाडिया है वह आसानी से चल सके और घटना की संभावना को कमी किया सके एक अभियान के रूप में इसको आज से बरिश पुलिस अजिक्षक महोदे के मारदशन में चालू किया जा रहा है यह दोनों गौर्ट अलब है कि नैशनल हाइवे त्रेपर में प्रती दिन 30,000 से अधिक वाहन गुजरते हैं जिनमें से लगभक 4,000 भारी वाहन होते हैं भारी वाहन बाएं लेन में चलने से एवं लेन डिसिप्लीन का पालन करने से सड़क दुरगटनाओं में कमी लाई जा सकती है जिससे गलत लेन से ओवर्टेक करने से होने वाली सड़क दुरगटनाओं को रोका जा सकता है यातायाद पुलिस प्रतम चरण में भारी वाहन चालकों को समधारिश देने का कारे कर रही है इसके पस्चाज जो वाहन चालक लेन डिसिप्लीन का पालन नहीं करेंगे उन पर कारवाई की जाएगी फालो ट्रेफिक लेन केंपेन का शुभारम डियस पी ट्रेफिक सतीश ठाकूर की उपस्तिती में बाफना टोल पलाजा से किया गया इस दोरान निरिक्षक पीडी चंदरा प्रभारी यातायाज जोन आकास गंगा निरिक्षक बोधी राम धिर है प्रभारी यातायाज जोन भिलायती निरिक्षक यश करर धुरू प्रभारी यातायाज जोन दुर्ग हाईवे पेट्रोलिंग के जवान उपस्तित थे Grand Asian News के लिए संजय दुबे